नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से मैं स्वागत करता हूं आपका हमारे uniqueonlineguru चैनल में। जैसा कि मित्रों हम लोग लूप की सीरीज में बात कर रहे हैं, तो हमने while लूप देख लिया है। while लूप क्या होता है, while लूप कैसे यूज होता है, उसके मैंने कुछ एग्जाम्पल्स भी आप लोगों को दे दिए हैं। अब हम लोग बात करने वाले हैं फॉर लूप की। किसकी? फॉर लूप की, यानी दूसरे लूप की बात करने वाले हैं। ध्यान रखिएगा आप लोग, बहुत इंपॉर्टेंट है, इतना इंपॉर्टेंट है जिसकी आप अपेक्षा नहीं करते। ये समझिए कि फॉर लूप जानना बहुत जरूरी है। आप लोगों को पता है कि आप जो सी लैंग्वेज होता है, जो जावा होता है, जो भी हमारे अदर कोडिंग होते हैं, जो अदर प्रोग्रामिंग्स होते हैं, सब में फॉर मैक्सिमम में सेम होता है, लेकिन sorry sorry while loop same होता है, लेकिन फॉर लूप में कुछ ना कुछ डिफरेंस जरूर होता है। तो यहाँ पे फॉर लूप में बहुत सारा डिफरेंस है, इस चीज़ को हम लोग बारी बारी से देखेंगे। अभी हम लोग सिंपल फॉर लूप के कुछ एग्जाम्पल्स को देखेंगे। सिंपल जब हमारा कंप्लीट होगा तो फिर हम लोग रेंज फंक्शन पे आएंगे, फिर हम लोग ब्रेक और पास कंटिन्यू स्टेटमेंट को भी देखेंगे दोस्तों। तो अभी हम लोग बात करेंगे फॉर लूप के बारे में। अगर आप लोग, मैं बात कर रहा हूँ ratnakar upadhyay और आप देख रहे हैं uniqueonlineguru चैनल। चलिए कुछ अच्छा सीखते हैं। तो देखिए मैंने एक छोटा सा डिफिनीशन लिखा हुआ है आप लोगों के लिए दोस्तों। देखिए फॉर लूप का इस्तेमाल कोई भी सीक्वेंस के सभी एलिमेंट को डिस्प्ले करने के लिए किया जाता है। सीक्वेंस ये लिस्ट, टपल्स, डिक्शनरी और स्ट्रिंग। देखिए मैंने आप लोगों को पढ़ाया है कि लिस्ट क्या होता है, नहीं पढ़ाया अभी, अगले आगे बताऊंगा लिस्ट क्या होता है, टपल क्या होता है, डिक्शनरी क्या होता है। लेकिन मैंने ये बताया आप लोगों को कि स्ट्रिंग क्या होता है। ठीक है, स्ट्रिंग मैंने बता दिया स्ट्रिंग क्या होता है। तो स्ट्रिंग में अगर लिखा हुआ है या फिर किसी लिस्ट में लिखा हुआ है या टपल में लिखा हुआ है या डिक्शनरी में लिखा हुआ है, तो इन सब चीज़ों में अगर हमारा कोई भी जो है एलिमेंट अगर हमें डिस्प्ले करवाना है तो हम लोग क्या करते हैं, कुछ भी सीक्वेंस में लिख करके हम लोग फॉर लूप का प्रयोग करके उसे क्या करते हैं, सीक्वेंस वाइज डिस्प्ले करा देते हैं दोस्तों। जब इटरेशन शुरू होता है तब वेरिएबल पर सीक्वेंस का एलिमेंट असाइन किया जाता है। ठीक है, बात समझ में आ गई। जितने एलिमेंट्स की संख्या होती है उस संख्या तक इटरेशन हो, होता रहता है और उसके बाद लूप का कंट्रोल लूप से बाहर आ जाता है। बिल्कुल सही बात है दोस्तों कि अगर जहां तक हमने रेंज फंक्शन दिया है वहीं तक हमारा क्या होगा, आ, वो लूप चलेगा, वहीं तक एग्जीक्यूट करेगा, उसके बाद क्या हो जाएगा, वो कंट्रोल जाएगा। हम देखते हैं दोस्तों एग्जाम्पल के माध्यम से देखते हैं कि एक्चुअली में फॉर लूप क्या होता है। इस चीज़ को हम लोग समझने का दोस्तों प्रयास करते हैं। देखिए मैंने यहाँ पे एक छोटा सा एग्जाम्पल लिखा हुआ है, ऑलरेडी मैंने लिख दिया है ताकि आप लोगों को ज़्यादा टाइम ना लेते हुए फटाफट हम लोग क्या करें। मैंने यहाँ से ओपन कर लिया अपना I D L A open कर लिया, फिर इस यहाँ पे मैंने क्या किया, प्रोग्राम को फीड कर दिया। ठीक है, क्या किया हमने, प्रोग्राम को फीड कर दिया। फिर देखिए मैंने यहाँ पे अपना ये दे दिया है सिटीज इक्वल टू लखनऊ, ठीक है, सिटी क्या दिया हमने, cities equal to Lucknow, Delhi और गोरखपुर दे दिया है, ठीक है। हमने क्या किया, cities equal to Lucknow, Delhi और गोरखपुर दे दिया। फिर हमने क्या किया, यहाँ पे इसको सेव करके देखिए प्रिंट कराया। अब जैसे ही हमने प्रिंट करा देखिए हमारा सीरियल वाइज दे दिया, लखनऊ, दिल्ली, गोरखपुर दे दिया ना। तो ये हमारा क्या होता है, एक तरीका होता है दोस्तों, ये हमारा एक तरीका होता है जो हम लोग फॉर लूप का प्रयोग करके कर सकते हैं। देखिए मैंने दिया है for in I in city, यहाँ आई की जगह हम लोग कुछ भी दे सकते हैं, यहाँ पे हम लोग ratnakar भी लिख सकते हैं तो भी हमारा वही डिस्प्ले करेगा। आप लोग देख लीजिए, अगर हम यहाँ पे ratnakar लिखेंगे तो भी हमारा सॉरी यहाँ पे आई इज़ नॉट डिफाइन दे रहा है, तो यहाँ पे ऊपर सिटी लिखा हुआ है दोस्तों, ठीक है। तो यहाँ पे हमें लिखना पड़ेगा सी ratnakar, तब जाके यहाँ पे क्लियर होगा दोस्तों, ठीक है। देखिए देखिए मैंने यहाँ ratnakar जैसे ही प्रिंट किया, ये क्या किया, लखनऊ, दिल्ली और गोरखपुर दोस्तों दे दिया। तो ये हमारा बहुत ही अच्छा लूप है, जिस लूप से हम लोग कहीं पे भी बहुत अच्छा काम कर सकते हैं। अगर मैं बात करूं यहाँ पे, तो मैं यहाँ पे जो है नंबर कुछ भी दे सकता हूँ। जैसे मान लीजिए हमने दे दिया उन्नीस सौ निन्यानवे दे दिया, ठीक है। फिर मैंने 2000 दे दिया, फिर मैंने 2001 दे दिया। इस तरीके से इसको भी लिख करके हम लोग क्या करते हैं, मान लीजिए अगर हम लोगों ने सेव कर दिया और इसको भी रन कर, देखिए यहाँ पे हमारा सीक्वेंस वाइज ये नंबर दे दिया, दे दिया ना 19 और 2000 और 2001। तो इस तरीके से क्या होता है, हमारा फॉर लूप यूज़ होता है दोस्तों। अगर मैं बात करूं एक और अच्छे से छोटे से एग्जाम्पल के बारे में कि मान लीजिए मुझे काउंट करना है, तो हम लोग फॉर लूप का प्रयोग करके कैसे किसी भी चीज़ को हम लोग लिख सकते हैं, टेबल वाइज लिख सकते हैं दोस्तों। तो इस चीज़ को मैं बताऊंगा आप लोगों को, ठीक है। मान लीजिए मैंने दे दिया यहाँ फॉर इन रेंज 10, ठीक है। प्रिंट हमने क्या किया, आई प्लस वन, फिर मैंने इसको सेव करके रन कराया। देखिए अभी क्या देगा हमारा आउटपुट, हमारा देखिए आउटपुट दे रहा है 1 से लेकर के 10 तक क्या दे रहा है, ये ये आउटपुट दे रहा है। लेकिन जब हम लोग रेंज फंक्शन का यूज़ करेंगे, ध्यान रखिएगा, तो उसमें उसका लास्ट में होता है माइनस वन माइनस जे, क्या होता है लास्ट में होता है वन माइनस जे। तो यहाँ one two three four five हमारा क्या दे दिया, आउटपुट दे दिया। तो ये बहुत बहुत अच्छा, बहुत अच्छा हमारा जो है ये फॉर लूप है, जिसके बारे में अगर आप लोग पढ़ लेंगे तो समझ लीजिए कि बड़ा अच्छा होता है। यहाँ पे हम लोग कुछ भी दे सकते हैं। यहाँ पे मान लीजिए हमने 20 दे दिया। मैं अगले वीडियो में बताऊंगा कि रेंज फंक्शन क्या होता है, क्योंकि वो बहुत ज़रूरी होता है आप लोगों ने। देखिए यहाँ पे मैंने दिया तो यहाँ पे देखिए वन टू ट्वेंटी लिख करके ये आ गया दोस्तों, आ गया ना पूरा। तो अगर हम लोग कुछ भी करते हैं, कुछ भी हमें काउंट करना होता है तो वो कैसे काउंट करते हैं, इस चीज़ के बारे में मैं आप लोगों को बताया हूँ, समझाया हूँ। और मैं ऐसा करता हूँ कि ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई हो। अगर पसंद आई हो तो एक बार लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद।